Welcome back दोस्तों, आप सभी को आपके अपने यूट्यूब चैनल abc bhandara पर स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से Bihar Daroga के लिए ज्ञान बिन्दु पब्लिकेशन का टेस्ट सीरीज वॉल्यूम टू का सेट नंबर
बारह देखेंगे।
जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। तो फ्रेंड्स, समय को गवाए बिना स्टार्ट करते हैं। शंख का बना बैल, शंख का बना बैल सिंधु सभ्यता के अंतर्गत किस स्थान से मिला है? राइट आंसर इसका हो जाएगा हड़प्पा से। ऑप्शन इसका ए हो जाएगा सही उत्तर। हड़प्पा सभ्यता से प्राप्त अवशेष एवं वस्तुएं कब्रिस्तान आर थर्टी सेवन समाधान पेटिका, शंख का बना बैल, स्त्री के गर्भ से निकला हुआ पौधा, गेहूं व जौ के दाने, अन्नागार स्नानागार जो हो जाएगा, स्वास्तिक एवं चक्र के साक्ष्य, सीपी का पैमाना इत्यादि मिला है। उसके बाद हो जाएगा चन्हुदड़ों से, चन्हुदड़ों से जो मिला है प्राप्त है अलंकृत हाथी, बकराकार ईंटें, कंघा, लिपस्टिक, चार पहियों वाली गाड़ी, मनके इत्यादि जो है ये चन्हुदड़ों से मिला है। सुरकोटदा से प्राप्त अवशेष एवं वस्तुएं घोड़े की अस्थियां एवं एक विशेष प्रकार का कब्रगाह बनवाली से मिला है। बनवाली से प्राप्त अवशेष एवं वस्तुएं हल की आकृति वाले मिट्टी के खिलौने, जौ, तांबे के बाणग्रह इत्यादि जो मिला है बनवाली से मिला है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प असत्य है? सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन डी वसुपूज्य। वसुपूज्य जो है प्रतीक महिषी को कहा जाता है। महिषी, महिष, वसुपूज्य, वसुपूज्य जो है महिष हो जाएगा, जो बारहवें जैन तीर्थकर थे तथा विमलनाथ का प्रतीक वराह है। वराह जो है विमलनाथ का प्रतीक है, विमलनाथ का प्रतीक वराह है, जो तेरहवें जैन तीर्थकर थे। बारहवें तीर-, जैन तीर्थकर जो थे ये महिष थे और तेरहवें जो थे वराह विमलनाथ के प्रतीक थे। अगला प्रश्न है, और सुवि-, सुविधानाथ जो मकर हो जाएगा और शीतलनाथ श्रीवत्स हो जाएगा, श्रेयांसनाथ गेंडा हो जाएगा, सब हो जाएगा सही। अगला प्रश्न है, मौर्य काल में स्वतंत्र रूप से जीवन यापन करने वाली विधवा को क्या कहा जाता था? मौर्य काल में स्वतंत्र रूप से जीवन यापन करने वाली विधवा को क्या कहा जाता था? राइट आंसर इसका हो जाएगा छदवासिनी कहा जाता था। ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। मौर्य काल समाज में स्त्रियों की स्थिति स्मृति काल की अपेक्षा अधिक सुरक्षित थी। उन्हें पुनर्विवाह व नियोग की अनुमति थी। मौर्यकालीन समाज में विधवा विवाह प्रचलित थी। कुछ विधवाएं स्वतंत्र रूप से जीवन यापन करती थी, जिन्हें छंदवासिनी कहा जाता था। छंदवासिनी। अगला प्रश्न है, मौर्यकालीन समाज में वेश्यावृत्ति की प्रथा प्रचलित था, उससे राजकीय संरक्षण भी प्राप्त था। स्वतंत्र रूप से वेश्यावृत्ति करने वाली स्त्रियां स्वतंत्र रूप से जो वेश्यावृत्ति करती थी उसे रूपाजीवा कहा था, रूपाजीवा कहा जाता था। इन्हीं कार्यों का निरीक्षण, इन्हीं कार्यों का निरीक्षण गणिकाध्यक्ष, इनका जो निरीक्षण करता था वो गणिकाध्यक्ष कहलाता था। संभ्रांत घर की स्त्रियां प्रायः घरों में ही रहती थी। कौटिल्य ने इस ऐसी स्त्रियों को अनिष्कासनी कहा था, अनिष्कासनी कहा था। कौटिल्य के द्वारा ऐसे स्त्रियों को अनिष्कासनी कहा गया था। कौटिल्य ने मोक्ष शब्द तलाक के लिए प्रयुक्त किए हैं। कौटिल्य ने मोक्ष शब्द तलाक के लिए प्रयुक्त किया है। अगला प्रश्न है, गुर्जर प्रतिहार शासकों में से किसकी उपाधि यादि बराह थी? राइट आंसर इसका हो जाएगा मिहिर भोज के उपाधि आदि बराह था। अगला प्रश्न है, गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक, गुर्जर प्रतिहार वंश का जो संस्थापक था उस हरिचंद, हरिश्चंद्र था, परंतु वास्तविक शासक नागभट प्रथम था। नागभट प्रथम था। गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक हरिश्चंद्र था, वास्तविक संस्थापक कहेगा तो नागभट प्रथम हो जाएगा। और नागभट प्रथम को ग्वालियर प्रशस्ति से मलेच्छों अरबों का नाशक बताया गया है। गुर्जर प्रतिहार वंश का वास्तविक संस्थापक प्रथम वास्तविक संस्थापक जो है नागभट प्रथम, और गुर्जर प्रतिहार वंश का वास्तविक संस्थापक जो है वत्सराज का है, वत्सराज का है, वत्सराज का है माना जाता है। इस वंश का सर्वाधिक महत्वपूर्ण शासक मिहिर भोज था। मिहिर भोज जो थे ये महत्वपूर्ण शासक थे, महत्वपूर्ण शासक।
संस्थापक हो जाएंगे, संस्थापक प्रथम वास्तविक संस्थापक और वास्तविक संस्थापक हरिश्चंद्र हो जाएंगे। प्रथम वास्तविक संस्थापक नागभट्ट प्रथम हो जाएंगे और वास्तविक संस्थापक जो हो जाएंगे बादशाह वत्सराज हो जाएंगे और महत्वपूर्ण शासक मिहिर भोज हो जाएंगे। यह विष्णु भक्त तथा इन्होंने विष्णु की सम्मान में ही आदि वराह एवं से प्रभास जैसी उपाधि धारण किए थे मिहिर भोज। अगला प्रश्न है, कौन सी संगम संरचना तमिल बाइबिल कही जाती है? राइट आंसर इसका हो जाएगा तिरुकुरल, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा राइट आंसर। भाग्य ने उसे पुरुष नहीं बनाया वरना उसके समस्त गुण उसके लिए लाभप्रद है। कौन सी संगम संरचना तमिल से बाइबिल कही जाती है? सही उत्तर इसका हो जाएगा तिरुकुरल, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भाग्य ने उसे पुरुष नहीं बनाया वरना उसके समस्त गुण उसके लिए लाभप्रद हो सकता सकते थे। रजिया में से सभी गुण थे जो एक सुल्तान में होने चाहिए, यह कथन किस विद्वान की है? राइट आंसर इसका हो जाएगा ये है मि, मिनहाज उस सिराज, मिनहाज उस सिराज का है कथन। एल्फिस्टन के अनुसार यदि रजिया स्त्री न होती तो उसका नाम भारत के महान शासकों में लिया जाता। डॉक्टर आर पी त्रिपाठी का मत है कि भारत में मुस्लिम संप्रभुता का वास्तविक श्रेणी श्री गणेश इल्तुतमिश से ही प्रारंभ होता है। अगला प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य में जिला को क्या कहा जाता था? विजयनगर साम्राज्य में जिला को क्या कहा जाता था? राइट आंसर इसका हो जाएगा बलनाडु कहा जाता था, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है, अकबर ने जब कश्मीर का अभियान किया था तो वहाँ का शासक कौन था? राइट आंसर इसका हो जाएगा अकबर ने जब कश्मीर का अभियान किया था तो वहाँ का शासक जो था यूसुफ खां थे, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है, तृतीय कर्नाटक युद्ध का तत्कालीन कारण क्या था? तृतीय कर्नाटक युद्ध का तत्कालीन कारण जो था वो क्या था? सही उत्तर इसका हो जाएगा फ्रांस की सरकार द्वारा काउंट लाली को भारत के संपूर्ण फ्रांसीसी क्षेत्र के सैनिक असैनिक अधिकारों को प्रदान किया जाना। फ्रांस की सरकार द्वारा काउंट लाली को भारत के संपूर्ण फ्रांसीसी क्षेत्र के सैनिक एवं असैनिक अधिकारों को प्रदान किया जाना था। तृतीय कर्नाटक युद्ध का तत्कालीन कारण था। तृतीय कर्नाटक युद्ध जो था ये सत्रह सौ छप्पन से तिरसठ के बीच हुआ था, जिसका समाप्ति पेरिस संधि पेरिस संधि से हुआ सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। अगला प्रश्न है, तृतीय कर्नाटक युद्ध ये सत्रह सौ छप्पन से तिरसठ के बीच हुआ और ये समाप्ति जो हुआ है पेरिस की संधि से सत्रह सौ तिरसठ में हुआ है। प्रथम कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ छियालीस से अड़तालीस के बीच हुआ था, सत्रह सौ छियालीस से अड़तालीस के बीच हुआ। ये समाप्ति एक्सला सैपल की संधि सत्रह सौ अड़तालीस के द्वारा हुआ। एक्सला सैपल, एक्सला सैपल के द्वारा समाप्ति हुआ है सत्रह सौ अड़तालीस में। द्वितीय कर्नाटक युद्ध, द्वितीय कर्नाटक जो युद्ध हुआ है ये सत्रह सौ उनचास से चौवन तक हुआ है। पांडिचेरी की संधि सत्रह सौ सत्तावन के द्वारा ये समाप्ति हुआ है। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में ब्रिगेडियर जनरल से नील विद्रोह दबाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था, इसका मृत्यु कहाँ हुआ था? राइट आंसर इसका हो जाएगा लखनऊ में, ऑप्शन सी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का इलाहाबाद बनारस से नेतृत्व लियाकत अली से ने किया था। वही इसको एक वही इसको दबाने का श्रेय जनरल नील को है। दिल्ली में विद्रोह को दबाने के क्रम में जॉन निकलसन मारा गया। लखनऊ में विद्रोह को दबाने के क्रम में हेवलॉक तथा जनरल से नील मारा गया। अगला प्रश्न है, राम रामधारी आंदोलन से किसके द्वारा चलाया गया था? राइट आंसर, राइट आंसर इसका हो जाएगा बाबा राम सिंह कूका के द्वारा, ऑप्शन डी हो जाएगा। रामधारी आंदोलन बारह अप्रैल बारह अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को बाबा रामधारी सिंह कूका द्वारा चलाया गया था। इस आंदोलन से में महापान, मद्यपान से निषेध, गोमांस निषेध, वृक्ष पूजा और महिलाओं को समानता पर बल दिया गया था। कूका आंदोलन जो है, कूका आंदोलन 1840 से बहत्तर, 1840 से बहत्तर के बीच हुआ था। अगला प्रश्न है, भारतीय धन के बहिर्गम बहिर्गमन एवं भारत से होने वाले ब्रिटिश औपनिवेशिक व्यय की जांच हेतु बेल्वी कमीशन का गठन कब किया गया? राइट आंसर इसका हो जाएगा अट्ठारह सौ पंचानवे में। ऑप्शन इसका ये हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है, किस आंदोलन के दौरान से बेलेंटाइन सिरोल ने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक कहा था? राइट आंसर इसका हो जाएगा स्वदेशी आंदोलन के दौरान। ऑप्शन इसका भी हो जाएगा सही उत्तर। होम रूल आंदोलन तिलक जी की स्थापना अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में किए थे। होम रूल आंदोलन जो था ये 1916 में तिलक द्वारा किया गया था। होम रूल आंदोलन एनी बेसेंट की स्थापना, एनी बेसेंट के द्वारा स्थापना जो किया गया था 1916 में मद्रास के क्षेत्र में हुआ था। और होम रूल आंदोलन तिलक के द्वारा जो 1916 में हुआ था ये महाराष्ट्र में हुआ था, महाराष्ट्र में हुआ था। एनी बेसेंट के द्वारा 1916 में होम रूल के स्थापना मद्रास में हुआ था। एनी बेसेंट के द्वारा मद्रास में और तिलक के द्वारा महाराष्ट्र में। गदर आंदोलन की शुरुआत, गदर आंदोलन की शुरुआत 1913 ईस्वी में लाला हरदयाल के द्वारा किया गया था। खेड़ा आंदोलन का शुरुआत 1918 ईस्वी में महात्मा गांधी के नेतृत्व में हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, वह कौन जगह थी जहां अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन हुआ था? राइट आंसर इसका हो जाएगा लखनऊ, ऑप्शन सी। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना ग्यारह अप्रैल, ग्यारह अप्रैल हो जाएगा 1936 में लखनऊ में हुआ था। इसके अध्यक्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती व महासचिव एन जी रंगा चुने गए। स्वामी सहजानंद ने हुंकार नामक पत्रिका का पटना से प्रकाशन किया। यह किसान आंदोलन की पत्रिका थी। एन जी रंगा महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह 1917 का विरोध किया था। अगला प्रश्न है, जालियांवाला बाग से नरसंहार पर कांग्रेस कांग्रेस जांच समिति की रिपोर्ट के प्रारूप लिखने का कार्य सौंपा गया था। सही उत्तर इसका हो जाएगा महात्मा गांधी को। ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच हेतु कांग्रेस ने मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में एक समिति की नियुक्ति की। इसका नाम तहकीकात समिति था। इन समिति के अन्य सदस्यों में मोतीलाल नेहरू, महात्मा गांधी, सी आर दास, अब्बास तैयबजी और M N R M R जयकर आदि। इस समिति की रिपोर्ट प्रारूप महात्मा गांधी द्वारा लिखा गया था। अगला प्रश्न है, उच्च एशिया की रीढ़ किस हिमालय को कहा जाता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा उच्च एशिया की रीढ़ जो है ट्रांस हिमालय को कहा जाता है। ऑप्शन इसका ए हो जाएगा सही उत्तर। उच्च एशिया की रीढ़ backbone of high Asia trans Himalaya को काराकोरम श्रेणी को कहा जाता है। ट्रांस हिमालय के काराकोरम श्रेणी को काराकोरम श्रेणी को कहा जाता है। ट्रांस हिमालय के अंतर्गत काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, कैलाश आदि पर्वत श्रेणियां आती हैं। ट्रांस हिमालय की सबसे ऊंची चोटी तथा विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी गॉडविन ऑस्टिन के टू है, जिसकी ऊंचाई छियासी सौ ग्यारह मीटर है। नेक्स्ट प्रश्न है, बिहार स्थित तैमूर हिल किस श्रेणी का हिस्सा है? राइट आंसर इसका हो जाएगा विंध्यन श्रेणी के हो जाएगा। ऑप्शन इसका विंध्यन श्रेणी का विस्तार गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार तथा छत्तीसगढ़ तक है। इसे गुजरात में जोबट हिल कहा जाता है। गुजरात में इसे कहा जाता है जोबट हिल, जोबट हिल कहा जाता है गुजरात में। विंध्यन श्रेणी में ही विंध्याचल, कैमूर तथा पारसनाथ की पहाड़ियाँ पाई जाती है। वह पर्वत श्रेणी उत्तरी भारत और प्रायद्वीपीय भारत की मुख्य जल विभाजक है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन नदी को गौरी गंगा के नाम से भी जाना जाता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा शारदा नदी को। ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। शारदा नदी प्रारंभ में गौरी गंगा तथा भारत नेपाल सीमा पर से काली नदी के नाम से जानी जाती है। यह घाघरा की सहायक नदी है। केन यमुना की सहायक नदी है। केन जो है यमुना की सहायक नदी है, यमुना की सहायक नदी है। कावेरी नदी को दक्षिण गंगा कहा जाता है। कावेरी नदी को दक्षिण दक्षिणी गंगा कहा जाता है। कावेरी नदी को दक्षिणी गंगा कहा जाता है। और गोदावरी नदी को बूढ़ी गंगा, बूढ़ी गंगा और दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। कावेरी को दक्षिणी गंगा कहा जाता है, कावेरी को दक्षिणी गंगा और गोदावरी को बूढ़ी बूढ़ी नदी कहा जाता है, बूढ़ी गंगा, और दक्षिणी भारत की गंगा कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, पश्चिमी विक्षोभ किस प्रकार की फसल के लिए अत्यधिक लाभदायक होता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा पश्चिमी विक्षोभ जो है ये रबी फसल के लिए अत्यधिक लाभदायक होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, वज्रपोहा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? राइट आंसर इसका मांडवी नदी पे, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा राइट आंसर। दूध सागर जलप्रपात तथा वज्र प्रो वज्र पोहा जलप्रपात गोवा स्थित मांडवी नदी पर है, गोवा में मांडवी नदी पर है। नर्मदा नदी पर दुग्ध धारा, नर्मदा नदी पे जो है दुग्ध धारा है, दुग्ध धारा कपिल धारा जलप्रपात है, दुग्ध धारा और कपिल धारा जलप्रपात है, जलप्रपात है। कावेरी नदी पर शिव समुद्रम, कावेरी नदी पर शिव समुद्रम तथा होगेनकल जलप्रपात है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प असत्य है? राइट आंसर इसका हो जाएगा धर्मा, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा राइट आंसर। धर्मा जो कच्छ वनस्पति मैनग्रोव स्थल जो है ये उड़ीसा में है, उड़ीसा में है। कच्छ की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी, खंभात की खाड़ी, डुमस अभ्र कच्छ वनस्पति क्षेत्र गुजरात में है। कुंडापुर कर्नाटक, बैतरायन ये महाराष्ट्र हो जाएगा, कझुबेली तमिलनाडु। नेक्स्ट प्रश्न है, सरदार सरोवर परियोजना से सर्वाधिक दुष्प्रभावित राज्य निम्नलिखित में से कौन सा है? सही उत्तर इसका हो जाएगा बाईस का मध्य पर मध्य प्रदेश जो हो जाएगा सबसे दुष्प्रभावित प्रभावित राज्य है। सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी पर गुजरात में है, ये जो है नर्मदा नदी पे गुजरात में है। इस परियोजना से सर्वाधिक लाभ गुजरात को है, सर्वाधिक लाभ, सर्वाधिक लाभ जो है गुजरात, सर्वाधिक लाभ गुजरात को है और सर्वाधिक हानि मध्य प्रदेश को है। और ये जो सरदार सरोवर परियोजना है नर्मदा नदी पर गुजरात में है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प असत्य है? स्थानांतरण, स्थानांतरित कृषि है और इधर राज्य है। सही उत्तर इसका हो जाएगा कुरुबा, ऑप्शन इसका सी। कुरुबा जो है झारखंड में स्थानांतरित कृषि है।
झारखंड में स्थानांतरित कृषि है कुरबा। छत्तीसगढ़ में स्थानांतरित कृषि जो है देप्पा है, देप्पा, डाहिया, डेप्पा, डाहिया या बेबर है। छत्तीसगढ़ के बस्तर जिला में दीपा कहा, छत्तीसगढ़ के बस्तर जिला में दीपा कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। बालघाट से हीरो की खानों के लिए जाना जाता है, मंझगांव मैगजीन के भंडारों के लिए जाना जाता है। सही उत्तर इसका हो जाएगा इसमें से कोई नहीं। बालघाट मैगजीन के खानों के लिए जाना जाता है। बालघाट जो है ये मैगजीन मैग्नीज मैग्नीज के खानों के लिए जाना जाता है और मझगांव जो है ये हीरो के खान के लिए जाना जाता है, हीरो के खानों के लिए जाना जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है? नाभिकीय ऊर्जा केंद्र और स्थान है। सही उत्तर इसका हो जाएगा कलपक्कम जो है नाभिकीय ऊर्जा केंद्र ये कर्नाटक के जगह तमिलनाडु हो जाएगा, तमिलनाडु में हो जाएगा। कैगा देश का बीसवां परमाणु बिजली घर जो है कर्नाटक में है। कैगा जो है कर्नाटक में है। कैगा देश का बीसवां परमाणु बिजली घर जो है कर्नाटक में है। देश का पहला नाभिकीय ऊर्जा केंद्र तारापुर महाराष्ट्र में है। तारापुर महाराष्ट्र में जो है देश का पहला नाभिकीय ऊर्जा केंद्र है जो अमेरिका की सहायता से बना है। काकरापार गुजरात में है, कुडुनकुलम तमिलनाडु में है और जैतापुर महाराष्ट्र में है। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड का गठन किस वर्ष हुआ? राइट आंसर इसका हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन में, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, बोरी बिल्ली राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित है। राइट आंसर इसका हो जाएगा बोरी बिल्ली राष्ट्रीय उद्यान जो है महाराष्ट्र में है, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा सही उत्तर। चितपावन जनजाति किस राज्य की है? चितपावन जनजाति जो है ये हो जाएगा महाराष्ट्र के है। काली अट्टम लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? काली अट्टम जो लोक नृत्य है ये किस राज्य से संबंधित है? राइट आंसर इसका हो जाएगा ये केरल से है, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है, बागडोगरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अवस्थित है। बागडोगरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अवस्थित है, सही उत्तर इसका हो जाएगा पश्चिम बंगाल में। ऑप्शन इसका डी हो जाएगा सही उत्तर। बागडोगरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा पश्चिम बंगाल के अंतर्गत सिलीगुड़ी में है, सिलीगुड़ी। नेक्स्ट प्रश्न है, विकेंद्रीकरण प्रतिक्रिया की शुरुआत किस अधिनियम से की गई मानी जाती है? राइट आंसर इसका हो जाएगा भारत शासन अधिनियम अठारह सौ इकसठ के तहत मानी जाती है। ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। भारत के संदर्भ में धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव क्या है? सही उत्तर इसका हो जाएगा भारत में राज्यों का कोई धर्म नहीं है। ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। भाषा के आधार पर राज्यों के गठन से हेतु राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब की गई थी? सही उत्तर इसका हो जाएगा दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। विधि का समान संरक्षण भारतीय संविधान में कहाँ से ग्रहण किया गया है? विधि का समान संरक्षण भारतीय संविधान में कहाँ से की ग्रहण किया गया है? राइट आंसर इसका हो जाएगा अमेरिका से, ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, द्वितीय पिछड़ा वर्ग का गठन किस वर्ष हुआ? राइट आंसर इसका हो जाएगा उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का आयोग काका कलेश्वर की अध्यक्षता में की गई थी। मतदाता का उम्मीदवार से संबंधित सूचना का अधिकार किस प्रकार का मौलिक अधिकार है? मतदाता का उम्मीदवार से संबंधित सूचना का अधिकार किस प्रकार का मौलिक अधिकार है? राइट आंसर इसका हो जाएगा स्वतंत्रता का अधिकार है। ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है, वह व्यक्ति जो संसद के किसी सदन का अथवा राज्य विधानसभा का सदस्य है, राष्ट्रपति निर्वाचित होने पर उसे सदन की सदस्यता छोड़नी पड़ती है, यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? राइट आंसर इसका हो जाएगा अनुच्छेद उनसठ के तहत, ऑप्शन सी। अनुच्छेद संतावन जो है राष्ट्रपति का पुनर्निर्वाचन यानी भारत का राष्ट्रपति एक से अधिक बार भी निर्वाचन हो सकता निर्वाचित हो सकता है। अनुच्छेद अंठावन जो है राष्ट्रपति पद के लिए अर्हताएं शपथ का है। अनुच्छेद उनसठ ये है राष्ट्रपति की शर्तें और अनुच्छेद 355 जो है बाह्य आक्रमण एवं सशस्त्र विद्रोह राज्य की रक्षा करने की संघ का कर्तव्य है। नेक्स्ट प्रश्न है, आपातकाल के दौरान राजनीतिक स्तर पर आपदा प्रबंधन न का सर्वे सर्वा कौन होता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा प्रधानमंत्री, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों के आचरण की किसके द्वारा जांच की जाती है? राइट आंसर इसका हो जाएगा संघ लोक सेवा संघ लोक सेवा आयोग की अध्यक्षता एवं सदस्यों के आचरण की किसके द्वारा जांच की जाती है? राइट आंसर इसका हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प असत्य है? सही उत्तर इसका हो जाएगा राष्ट्रपति के पास भेजा गया विधेयक यदि राष्ट्रपति द्वारा पुनर्विचार के लिए वापस लौटाया गया है तो ऐसा विधेयक लोकसभा के विघटन के पश्चात खत्म हो जाता है। राष्ट्रपति के पास भेजा गया विधेयक यदि राष्ट्रपति द्वारा पुनर्विचार के लिए वापस लौटाया गया तो ऐसा विधेयक लोकसभा के विघटन के पश्चात खत्म नहीं होता है। इसमें हो जाएगा, इसमें नहीं हो जाएगा, नहीं होता है। अगला प्रश्न है, विधानसभा द्वारा पारित किसी सामान्य विधेयक को विधान परिषद के बल से कितने समय तक रोक सकती है? राइट आंसर इसका हो जाएगा चार माह तक, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? सही उत्तर इसका हो जाएगा सीमा शुल्क जो है ये संघ सूची का विषय है। सीमा शुल्क जो है संघ सूची का विषय है। नेक्स्ट प्रश्न है, मानव अंग प्रतिरोपण अधिनियम कब आया? राइट आंसर इसका हो जाएगा मानव अंग प्रतिरोपण, मानव अंग प्रतिरोपण अधिनियम कब आया? सही उत्तर इसका हो जाएगा उन्नीस सौ चौरानवे में, ऑप्शन डी। परिवार नियोजन उन्नीस सौ बावन, परिवार नियोजन उन्नीस सौ बावन। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर। जल प्रदूषण नियंत्रण एवं निवारण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन के तहत हिंदी भाषा में प्राधिकृत पाठ के संबंध में उपबंध किया गया है? राइट आंसर इसका हो जाएगा अंठानवे अंठानवे संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सतासी के द्वारा इस संबंध में प्रावधान किया गया है कि इसके द्वारा संविधान के भाग भाग बाईस में नया अनुच्छेद तीन सौ चौरानवे का जोड़ा गया है। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के प्रथम से विधि आयोग की स्थापना कब की गई थी? सही उत्तर इसका हो जाएगा 1955 में। ऑप्शन इसका सी हो जाएगा सही उत्तर। डर्बी कप का संबंध किस खेल से है? राइट आंसर इसका हो जाएगा डर्बी कप का संबंध किस खेल से हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा डर्बी कप का संबंध घुड़दौड़ से है। ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है, बेसबॉल किस परिसर में खेला जाता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा बेसबॉल जो खेला जाता है, बेसबॉल खेला जाता है ये डायमंड में। ऑप्शन इसका बेसबॉल के जो प्ले ग्राउंड है डायमंड कहलाता है। खेल परिसर। कोर्स जो है, कोर्स खेल है गोल्फ का। ट्रैक है एथलेटिक्स। उसके बाद हो जाएगा मैट जूडो कराटे। अगला प्रश्न है, प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए राष्ट्रीय आय को भाग दिया जाता है। राइट आंसर इसका हो जाएगा देश की कुल जनसंख्या से। ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, हवाला क्या है? हवाला क्या है? सही उत्तर इसका हो जाएगा हवाला जो है विदेशी मुद्रा का अवैध कारोबार है। ऑप्शन इसका सी हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है, राजकोषीय घाटे और बजटीय घाटे का अंतर किसके बराबर होता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा सार्वजनिक ऋण। ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है, जब बर्फ पानी में तैरती है तो उसके आयतन का कितना भाग पानी में पानी के नीचे गिरा नीचे रहता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा नौ बाई दस भाग। ऑप्शन इसका सी हो जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है, साबुन के घोले के साबुन के घोले के बुलबुले बनने का कारण क्या है? राइट आंसर इसका हो जाएगा पृष्ठ तनाव। ऑप्शन इसका ए हो जाएगा सही उत्तर। आवर्तकाल पर इसके क्या प्रभाव पड़ेगा यदि झूला झूल रही एक लड़की के बगल में दूसरी लड़की बैठ जाए? राइट आंसर इसका हो जाएगा सही उत्तर इसका अपरिवर्तित रहेगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट प्रश्न है, स्नेल का नियम संबंधित है। स्नेल का नियम संबंधित है, सही उत्तर इसका हो जाएगा प्रकाश के व्यक्तिकरण से। ऑप्शन इसका स्नेल का नियम संबंधित है प्रकाश के अपवर्तन से। ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। किसी चालक में आवेश का पृष्ठ घनत्व सर्वाधिक कहाँ होता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा किसी चालक में आवेश का पृष्ठ घनत्व सर्वाधिक कहाँ होता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा चालक के सबसे पहले भाग पर, ऑप्शन इसका ए डी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, नायक माइक्रोफोन किस सिद्धांत पर आधारित उपकरण है? राइट आंसर इसका माइक्रोफोन जो है किस सिद्धांत पर आधारित उपकरण है? तो ये हो जाएगा सही उत्तर इसका विद्युत चुंबकीय प्रेरण, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न है, थर्मोस्टेट का प्रयोजन क्या है? सही उत्तर इसका हो जाएगा तापमान को स्थिर रखना, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है, गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियतांक जी का मात्रक होता है। राइट आंसर इसका हो जाएगा न्यूटन प्रति किलोग्राम स्क्वायर, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, अनुदैर्ध्य तरंगे संचरित होती है। अनुदैर्ध्य तरंगे संरचित संचरित होती है, सही उत्तर इसका हो जाएगा गुरुत्वाकर्षण के सर्वाधिक नियतांक से जी का मात्रक होता है। राइट आंसर इसका हो जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर हो जाएगा, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा सही उत्तर। अनुदैर्ध्य तरंगे संचरित होती है, राइट आंसर इसका हो जाएगा अनुदैर्ध्य तरंगे संरचित संचरित होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा सही उत्तर। संपीड़न एवं से विरल, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा वर्षा मापक यंत्र है? सही उत्तर इसका मैकमीटर, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा सही उत्तर, मैकमीटर। अगला प्रश्न है, फ्लोरीन की परमाणु संख्या होती है। सही उत्तर इसका फ्लोरीन की परमाणु संख्या क्या होता है? ऑप्शन इसका डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। फ्लोरीन का संकेत एफ होता है, फ्लोरीन का संकेत एफ होता है। परमाणु संख्या इसका नौ हो जाएगा। नियॉन का संकेत एन ही होता है, परमाणु संख्या इसका दस है, नियॉन का एन ई का नियॉन का, तथा परमाणु द्रव्यमान जो है इसका बीस हो जाता है, परमाणु द्रव्यमान परमाणु द्रव्यमान हो जाएगा। क्लोरीन सी एल उसका संकेत है, इसका परमाणु संख्या सत्रह तथा परमाणु द्रव्यमान पैंतीस है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से समन्यूट्रॉनिक समन्यूट्रॉनिक विकल्प से कौन सा है? राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी फास्फोरस तथा सल्फर, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नाइट्रोजन की सहसंयोजकता होती है। नाइट्रोजन की सहसंयोजकता क्या होता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा तीन हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्सी अम्ल है? सही उत्तर इसका निम्न में से कौन सा ऑक्सी अम्ल है? तो ये हो जाएगा फॉस्फोरिक अम्ल, ऑप्शन इसका ये हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, समान ताप और दाब पर सभी गैसों के समान आयतनों में अणुओं की संख्या समान होती है, यह नियम है। राइट आंसर इसका हो जाएगा एवोगाड्रो का, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, स्मेल्टाइन स्मेल्टाइट अयस्क है, स्मेल्टाइट अयस्क किसका है? तो ये हो जाएगा कोबाल्ट का, ऑप्शन इसका ए हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, यूरिया में नाइट्रोजन की प्रतिशतता होती है। सही उत्तर इसका हो जाएगा यूरिया में नाइट्रोजन की प्रतिशतता होती है। सही उत्तर इसका हो जाएगा छियालीस प्रतिशत, ऑप्शन सी। प्राकृतिक रबड़ निम्नलिखित में से किसका बहुलक है? तो ये हो जाएगा आइसोप्रीन का, ऑप्शन बी। किस में एसपी संकरित कार्बन है? राइट आंसर इसका हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन सा तत्व जर्मन सिल्वर में उपस्थित नहीं होता है? किसमें एसपी संकरित कार्बन है? राइट आंसर इसका हो जाएगा सी एच बराबर सी एच, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व जर्मन सिल्वर में उपस्थित नहीं होता है? तो ये हो जाएगा एल्यूमिनियम, ऑप्शन बी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, प्रयोग प्रयोगशाला में प्रयुक्त होने वाले लिटमस पेपर प्राप्त किया जाता है। सही उत्तर इसका हो जाएगा प्रयोगशाला में लिटमस पेपर प्राप्त किया जाता है रोसेला लाइकेन से, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, सत्य फल ट्रू फ्रूट बनने का बनने भाग लेता है। राइट आंसर इसका हो जाएगा अंडाशय, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। असत्य फल, यदि फल बनने में केवल से अंडाशय ही भाग लेता है तो उसे सत्य फल कहा जाता है। जैसे आम कभी-कभी अंडाशय के अतिरिक्त पुष्प के अन्य भाग से जैसे पुष्पासन, बाह्यदल इत्यादि से फल बनते हैं तो भाग लेते हैं, तो ऐसे फलों को असत्य फल कहा जाता है, जैसे सेब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधे में क्रेब्स चक्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन ए लोहा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प असत्य है? सही उत्तर इसका हो जाएगा करैत जो हो जाएगा। करैत का वैज्ञानिक नाम बंगेरस है, बंगेरस है।
बंगेरस है। बाकी मोर का पावो क्रिस्टस है, कीवी का है एप्टेक्स एप्टेरिक्स और अजगर का पाइथन है। नेक्स्ट प्रश्न है, वृक्क नलिकाओं में वृक्क नलिकाओं में कौन सा ऊतक पाया जाता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा घनाकार एपिथेलियम, घनाकार एपिथेलियम हो जाएगा, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, पानी में आर्सेनिक विष के कारण कौन सी बीमारी होती है? राइट आंसर इसका हो जाएगा कैराटोरिसस, कैराटोरिसस ऑप्शन इसका ये हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, इनमें से किस रोग में मानव का गुणसूत्र सैंतालीस हो जाता है? सही उत्तर इसका हो जाएगा किस रोग में, इनमें से किस रोग में मानव का गुणसूत्र सैंतालीस हो जाता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा टर्नर सिंड्रोम, ऑप्शन इसका ये हो जाएगा right answer. Xerophthalmia vitamin C A की कमी से होता है, पेलाग्रा। टर्नर सिंड्रोम यह रोग स्त्रियों में होता है। इस रोग में से ग्रसित स्त्रियों में गुणसूत्रों की संख्या पैंतालीस चौवालीस ए प्लस एक सौ हो जाती है। इसमें स्त्रियां बांझ हो जाती है। क्लीनफेल्टर सिंड्रोम यह रोग पुरुषों में होता है। क्लीन क्लीनफेल्टर सिंड्रोम जो है क्लीनफेल्टर सिंड्रोम है, यह रोग पुरुषों में होता है। इस रोग से ग्रसित पुरुषों में गुणसूत्र की संख्या सैंतालीस हो जाता है। इसमें पुरुष नपुंसक होता है। डाउन सिंड्रोम जो है इस रोग से ग्रसित रोगी मंदबुद्धि, आंख टेढ़ी, जीभ से मोटी तथा अनियमित शारीरिक ढांचा होता है। इसे मंगोलिज्म भी कहा जाता है। पटाओ सिंड्रोम जो है इसमें रोगी का ऊपर का ओठ जो है बीच से कट जाता है, तालू में दरार हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, कठिन परिश्रम करने वाले पुरुषों को कितना कैलोरी भोजन की आवश्यकता होती है? सही उत्तर इसका हो जाएगा छत्तीस सौ, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा राइट आंसर। आँख के पेशियों को नियंत्रित करने वाले केंद्र होते हैं। सही उत्तर इसका हो जाएगा मध्य मस्तिष्क, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में भ्रूणीय विकास की प्रक्रिया कहाँ संपन्न होती है? सही उत्तर इसका हो जाएगा गर्भाशय में, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, ज्योतिर्गमय उत्सव 2022 का आयोजन स्थल है। राइट आंसर इसका हो जाएगा ए, इसमें नई दिल्ली हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही के दिनों में हाल ही के दिनों में नवंबर 2022 में विक्रम से गोखले का निधन से हो गया, वे हैं। सही उत्तर इसका हो जाएगा अभिनेता, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। डिजिटल प्रणाली से लैस बस सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य है। सही उत्तर इसका हो जाएगा बी महाराष्ट्र। नेक्स्ट प्रश्न है, तैंतीसवां नाटो शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तैंतीसवां नाटो शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? सही उत्तर इसका हो जाएगा बेल्जियम में, ऑप्शन इसका ये हो जाएगा सही उत्तर। बत्तीसवां नाटो शिखर सम्मेलन 2022 का मैड्रिड में हुआ था। इकतीसवां नाटो शिखर सम्मेलन 2021 बेल्जियम ब्रुसेल्स में संपन्न हुआ। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में प्रथम स्थान अमेरिका का है, भारत का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? सही उत्तर इसका हो जाएगा तैतालीसवां, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा सही उत्तर। हाल ही की हाल ही के दिनों में कौन सा बैंक उत्सव सावधि जगह योजना शुरू की है? सावधि जगह योजना शुरू की है। राइट आंसर इसका हो जाएगा भारतीय स्टेट बैंक, ऑप्शन इसका ये हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, गांधी मंडेला पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया? गांधी मंडेला पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया? राइट आंसर इसका हो जाएगा दलाई लामा को, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है, हाल ही में संपन्न वीमेंस अंडर 19 टी ट्वेंटी विश्व कप से 2023 का उप विजेता कौन टीम रही है? राइट आंसर इसका हो जाएगा इंग्लैंड, ऑप्शन इसका बी हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है, द क्लास ऑफ 2006 नामक पुस्तक के लेखक हैं। राइट आंसर इसका हो जाएगा आकाश कंसल, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा सही उत्तर। Golden boy golden boy Neeraj Chopra, इसका नव नवदीप सिंह गिल हैं। बैचलर से हेड जो हो जाएगा तुषार कपूर के द्वारा, बैचलर है हेड जो हो जाएगा तुषार कपूर के, बैचलर हेड जो हो जाएगा तुषार कपूर के द्वारा। डेमोक्रेसी पॉलिटिक्स ऑफ गवर्नेंस इस लिखा गया है डॉक्टर ए सूर्यप्रकाश के द्वारा, डॉक्टर ए सूर्यप्रकाश के द्वारा क्या लिखा गया है? Democracy democracy politics और गवर्नेंस, गवर्नेंस लिखा गया है ये डॉक्टर ए सूर्यप्रकाश के द्वारा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? सही उत्तर इसका हो जाएगा विश्व जनसंख्या दिवस। विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, सभी गांवों में ऑप्टिकल फाइबर से बिछाने का लक्ष्य है। राइट आंसर इसका 2025 ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पुरुष पुरुष एशिया कप 2022 का विजेता कौन सा देश रहा है? राइट आंसर इसका हो जाएगा श्रीलंका, ऑप्शन बी। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत का पहला स्वच्छ प्रदेश घोषित किया गया। राइट आंसर इसका हो जाएगा ये हो जाएगा अंडमान निकोबार में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? राइट आंसर इसका हो जाएगा गल्फ ऑयल जो है कंपनी और ब्रांड एम्बेसडर है। गल्फ ऑयल के ब्रांड एम्बेसडर जो है स्मृति मंधाना है, स्मृति मंधा मंथाना है, स्मृति मंथाना है। बिहारी खादी एवं हस्तशिल्प के मनोज तिवारी, फायर बोल्ट विजय देव देवरकोंडा और हीरो मोटर कॉर्प के हैं रामचरण। अगला प्रश्न है, भारत ने हाल ही में किस देश को उपहार स्वरूप गश्ती पोत पीएस जोरोस्टर दिया है? राइट आंसर इसका हो जाएगा सेशल्स ने, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा राइट आंसर।